हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, कल आप लोगों का 16 फरवरी को हिंदी का पेपर है। तो फ्रेंड्स, आप सभी की जो तैयारी है अच्छी प्रकार से हो चुकी होगी। फ्रेंड्स, आपको तैयारी के साथ साथ में ये भी जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको बोर्ड के एग्ज़ाम के समय किन बातों का ध्यान रखना है। देखिए फ्रेंड्स, जितना आप समय तैयारी पे देते हैं उसका कुछ समय ये भी जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप बोर्ड के एग्ज़ाम के समय में क्या लेके जाएं, और इसके साथ साथ में आपको ये भी जानना ज़रूरी है कि बोर्ड परीक्षा में क्या नहीं लेके जाना है। फ्रेंड्स, यदि इन बातों का ध्यान नहीं देते हैं तो आप परीक्षा से वंचित भी हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको चलिए बताते हैं कि बोर्ड परीक्षा में क्या लेके जाना है। देखिए फ्रेंड्स, बोर्ड परीक्षा 2023 में क्या लेके जाएं। फ्रेंड्स, कल आपका हिंदी का पेपर है तो आपके पास क्या-क्या उपकरण होना चाहिए और क्या लेके आपको जाना है। देखिए फ्रेंड्स, पहले आपके पास प्रश्न पत्र होना एकदम अनिवार्य है। बिना प्रश्न पत्र के आप अपना एग्ज़ाम नहीं दे सकते हैं, तो ये आपके पास एकदम होना ज़रूरी है, ठीक है। दूसरे नंबर पे है कि आपके पास आधार कार्ड होना ज़रूरी है, ठीक है। प्रश्न पत्र भी आपके पास में होना चाहिए, उसके साथ में आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए। ये दो चीज़ एकदम अनिवार्य है, ठीक है, ये तो आपके पास होना ही चाहिए। फिर इसके बाद आपका तीसरा नंबर पे है कि आपके पास पेन, बिना पेन का आप एग्ज़ाम नहीं दे सकते हैं। तो पेन में आपके पास फ्रेंड्स देखिए बता देते हैं कि पेन में कौन-कौन सा पेन ले सकते हैं। आपके पास ब्लू पेन होना चाहिए, ब्लैक पेन, और उसके साथ में हिंदी का पेपर देना है तो स्केल भी होना चाहिए, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, ब्लैक पेन कम से कम आपका, देखिए ब्लैक पेन में दो ब्लैक पेन रख लीजिए, एक जेल लिख लीजिए, एक जेल ले लीजिए, जेल वाला पेन या ब्लैक में डॉट पेन, या इसके अलावा आप हेडिंग डालने के लिए स्केच भी ले सकते हैं। तो ये कम से कम आपके पास होना चाहिए। इसके साथ में आप फ्रेंड्स देखिए, अब तो ब्लैक पेन हो गया, इसके अलावा आपके पास ब्लू पेन, ठीक है, जेल में ले सकते हैं, जै-, जैसा पेन का प्रयोग करते हैं वो पेन होना चाहिए ब्लू में। फिर इसके साथ में आपको डॉट पेन भी ले लें। फिर इसके साथ में आपके पास एक स्केल होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। स्केल से क्या करेंगे कि आप चिन्ह खींच सकते हैं सीधा, ठीक है। इतने उपकरण आपको हिंदी का पेपर देना है तो ये सभी उपकरण होना चाहिए। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं, ये तो आपको समझ में आ गया होगा कि आपको बोर्ड के परीक्षा में क्या लेके जाना है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स कि आपको बोर्ड के परीक्षा में क्या नहीं लेके जाना है। देखिए फ्रेंड्स, जितना आपको ज़रूरी है कि बोर्ड के परीक्षा में क्या लेके जाना है, उतना ही आपको जानना ये भी ज़रूरी है कि बोर्ड परीक्षा 2023 में क्या नहीं लेके जाना है, ठीक है, ये भी जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, आपको ध्यान देना है कि आपके पास किसी प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण नहीं होना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण में जैसे आप अपने पास मोबाइल लेके स्कूल में नहीं जा सकते हैं। इसके अलावा आप घड़ी, स्मार्ट घड़ी या कोई भी घड़ी, किसी प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण नहीं होना चाहिए। तो आपके पास मोबाइल नहीं होना चाहिए, इसके अलावा आपके पास घड़ी नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको बताते हैं कि जैसे पेन है, आपके पास पेन में बताएं कि कौन सा ब्लू पेन और ब्लैक पेन का ही सिर्फ प्रयोग करना है उत्तर पुस्तिका पर लिखते समय, ठीक है। फिर इसके अलावा आपके पास क्या, आपके पास कभी भी लाल पेन लेके आप स्कूल में मत जाइए, इसका कोई प्रयोग नहीं है, इसको लेके जाना ही नहीं है आपको। इसके अलावा हरा पेन का प्रयोग नहीं करना है आपको, हरा पेन भी नहीं लेके जाना है। इसके अलावा पीला पेन, ठीक है, पीला पेन भी नहीं लेके जाना है। तो फ्रेंड्स आपको सिर्फ एक ब्लैक पेन, एक ब्लू पेन ही लेके जाना है और इसके स्केच भी ले सकते हैं, ठीक है, जो बताए हैं आपको वही चीज़ लेके जाना है। फिर इसके बाद आपको ध्यान देना है फ्रेंड्स कि आपके पास पॉकेट में देख लीजिए कि किसी प्रकार का रद्दी कागज़ ना हो, आपको किसी प्रकार का नोट से हाथ पे, हाथ पे जो है, देखिए हाथ पे कितने स्टूडेंट होते हैं कि हाथ पे फार्मूला है या गद्य या पद या कुछ भी लिख के लेके चले जाते हैं, तो वो आपको नहीं करना है, ठीक है। यदि पकड़े जाएंगे तो आप एग्ज़ाम नहीं दे सकते हैं। तो आप देख लीजिए पॉकेट को एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा कि आपके पास किसी प्रकार का रद्दी कागज़ पॉकेट में न हो, यदि पकड़े जाएंगे तो आपको एग्ज़ाम हॉल से बाहर कर दिया जाएगा। तो इस चीज़ को आप ध्यान से एक दो बार अपने पॉकेट को ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। कभी भूल चूक से पॉकेट में रखा जाता है तो लेके चले जाते हैं स्टूडेंट, ठीक है। लेकिन उस चीज़ पे आपको ध्यान देना है कि आपके पॉकेट में कोई ऐसा उपकरण या ऐसे सामान नहीं होना चाहिए जिसके वजह से आप बोर्ड एग्ज़ाम से बाहर किया जाए। यदि आप किसी प्रकार का उपकरण, किसी प्रकार का सामान पाया जाता है ऐसा जिसके वजह से आपको बोर्ड के एग्ज़ाम से बाहर कर दिया जाएगा। फिर इसके साथ में आप फ्रेंड्स ये ध्यान दीजिएगा कि जहाँ पे आपको बैठना है वहाँ पे आप अगल-बगल ज़रूर ध्यान दे दें कि वहाँ पे किसी प्रकार का कोई कागज़ या किसी प्रकार का प्लास्टिक या किसी प्रकार का उपकरण तो नहीं गिरा है। यदि गिरा है तो आप जो एग्ज़ामिनर है उसको आप उठा के ज़रूर दे दें, ठीक है। ये इन बातों का ध्यान देना है। अब फ्रेंड्स चलिए बात बताते हैं आपको कि आपको किन बातों का बोर्ड की परीक्षा के समय ध्यान देना है। देखिए आप बोर्ड की परीक्षा के देने जाना है आपको कल 16 फरवरी को, तो आपको किन बातों का ध्यान रखना है ये भी जानना उतना ही ज़रूरी है जितना जानना आपके लिए ये ज़रूरी है कि आपको क्या लेके जाना है, क्या लेके नहीं जाना है। देखिए फ्रेंड्स कल आपको पहला पेपर है हिंदी का पेपर 16 फरवरी को। आपको क्या करना है फ्रेंड्स कि आप स्कूल पे जहाँ पे आपका सेंटर बना है वहाँ पे आप एक घंटा या आधे घंटा पहले आपको स्कूल पे पहुँचना ज़रूरी है, ठीक है। क्या होता है कि रास्ते में निकलते समय हो सकता है कि आप रास्ता भूल जाएं, ज़्यादा दूरी पे स्कूल है, तो इसकी वजह से आप क्या कीजिएगा, प्रयास कीजिएगा आप स्कूल पे आधा घंटा या एक घंटा पहले पहुंचने का प्रयास करें, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, ठीक है। यदि आप स्कूल में लेट कर जाते हैं पहुंचने में, यदि एक बार गेट बंद हो गया तो आपको अंदर प्रवेश नहीं मिलेगा, जिससे आप साल भर का पूरा मेहनत बेकार चला जाता है फ्रेंड्स। तो आप कम से कम पहला पेपर देने जाना है तो आपको ध्यान देना है कि एक घंटा या आधे घंटा पहले आप स्कूल पे पहुंच जाएं। फिर दूसरे नंबर पे फ्रेंड्स ध्यान देना है कि अपना कमरा नंबर, ठीक है। अब देखिए अपना कमरा नंबर कैसे देखेंगे, किस कमरा नंबर में आपको बैठना है, किस में आपको एग्ज़ाम देना है। देखिए इसको बताते हैं। देखिए आपको प्रश्न पत्र मिला होगा ना, तो प्रश्न पत्र पे क्या होता है कि आपको अनुक्रमांक लिखा होगा, अनुक्रमांक, ठीक है, अनुक्रमांक, ठीक है, अनुक्रमांक लिखा होगा। अब अनुक्रमांक में जैसे one two five six seven eight nine ten इस तरह करके रहता है अनुक्रमांक में, ठीक है। अब अनुक्रमांक में देखिए फ्रेंड्स, आपको क्या होगा कि आपको स्कूल के बाहर जो गेट होगा ना, स्कूल के बाहर गेट पे, गेट पे इस प्रकार अनुक्रमांक लिखा होगा, अनुक्रमांक, ठीक। इधर यहाँ अनुक्रमांक भरा होगा, ठीक है, जो अनुक्रमांक आप पे लिखा होगा प्रश्न पत्र पे वही अनुक्रमांक यहाँ पे भरा होगा, one two five six seven eight nine इस तरह करके भरा होगा। अब इसके सामने इस तरह लिखा होगा कमरा नंबर, कमरा, ठीक है, कमरा नंबर लिखा होगा। अब कमरा नंबर में जैसे आप चार लिख देगा, पाँच लिख देगा, छः लिख देगा, सात लिख देगा, तो इस तरह आप देख लीजिएगा। यदि जिस अनुक्रमांक के सामने आपका कमरा नंबर होगा उसी कमरा नंबर में आपको जाके बैठना है, ठीक है, वहीं पे जाके आपको बैठ के एग्ज़ाम देना है। तो इन जितनी बात बताएं फ्रेंड, आप इन बातों को आप ध्यान में रखें, ठीक है। क्या होता है कि आप तो अच्छी तैयारी कर लेते हैं, लेकिन जो आज बात बताए हैं आपको ये बात का ध्यान नहीं देते हैं और इसमें आप किसी न किसी चीज़ में मिस्टेक कर जाते हैं। तो आप क्या करते हैं कि एग्ज़ाम हॉल में बहुत लेट पहुंचेंगे, या हो सकता है कि आपके प्रश्न पत्र घर पर भूल गए, आधार कार्ड भूल गए, तो आप एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे और साल भर का मेहनत आपका फ्रेंड्स बेकार चला जाता है। तो जिन बातों को आपको बताएं, इन बातों को आप पहले से ध्यान दें। कल आपको सभी, कल आप सभी लोगों को बोर्ड का एग्ज़ाम देना है, तो आप सभी के लिए बेस्ट ऑफ लक, आपका पेपर बहुत बढ़िया जाए, बेस्ट ऑफ लक, आपका पेपर बहुत बढ़िया जाए फ्रेंड्स, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।